सो, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में और आज हम बात करने वाले हैं H D file recovery app के बारे में। जी हाँ गाइज, इस एप्लीकेशन के थ्रू अगर आप अपने फ़ोन से किसी भी पुराने फोटोज को डिलीट कर दिए हैं, वापस लाना चाहते हैं, वीडियो को डिलीट कर दिए हैं और फिर से आपको उसका वापस से काम पड़ गया, लाना चाहते हैं, उसको वापस से recover करना चाहते हैं, तो जी हाँ गाइज, ये एप्लीकेशन आपको बिल्कुल फ्री में यहाँ पर आपको सारे बैकअप देगी, जिससे कि आप डिलीटेड किए हुए फ़ोटो को, वीडियोज को, कॉन्टैक्ट नंबर को आप वापस ला सकते हैं। तो चलिए गाइज, हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मेरा नाम है आशीष, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। और अभी तक से आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देखिएगा, सिंपल सा फंडा है, आज के टाइम में टेक्निकल चीज़ों के बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इन सारे टेक्निकल चीज़ों के बारे में जानते हैं तो आपको बहुत सारे नॉलेज हो जाएगी, जिससे कि आप अपने काम को चुटकियों में कर लेंगे और आपको किसी से हेल्प भी मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम ऐसे ऐसे बहुत सारे टेक्निकल टिप्स के बारे में रिलेटेड रोजाना एक एक वीडियो लेकर आया करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हाँ, बेल आइकन को भी प्रेस करेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास ही जाएगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले। यहाँ पर हमने इस ऐप को इंस्टॉल कर लिया है, तो इसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, इसको आप भी इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद हम इसे ओपन करेंगे।
ऐप को ओपन करते ही आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आने वाला है, तो आप इनके यहाँ से प्राइवेसी पॉलिसी को पढ़ेंगे और इस बॉक्स को टिक कर देंगे यहाँ से, और यहाँ आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टार्ट रिकवर का एक बटन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि हम आपका इंटरनल स्टोरेज और एक्सटर्नल स्टोरेज दोनों का हम परमिशन लेना चाहते हैं। अगर आप देना चाहते हैं तभी हम आपके फ़ोटो को recover कर पाएंगे या फिर वीडियो कॉन्टैक्ट वगैरह को। तो अगर आप करना चाहते हैं तो इस बॉक्स को दोनों को टिक करेंगे और अलाउ एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम परमिशन को दे देंगे। परमिशन को देने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आने वाला है, photo recovery, video recovery, audio recovery और सेटिंग का। तो सबसे पहले हम photo recovery पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एनालाइजिंग हो रहा है, यानी कि ये आपके फाइल्स को स्कैन कर रहा है। तो आपको यहाँ पर कुछ टाइम तक वेट करना होगा, I think एक दो मिनट वेट करना है। उसके बाद गाइस आप देख सकते हैं कि फाइनली यहाँ पर आपके जितने भी सारे फाइल्स हैं, फोटोज हैं जो डिलीट हो चुके हैं या फिर अभी आपके गैलरी में है, वो यहाँ पर स्कैन कर कर आपको फोल्डर वाइज दिखाई देगा। यहाँ पर हमने जो फोटो को डिलीट कर दिया है वो भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने आपको बता दे रहे हैं, यहाँ पर मैंने चेक किया, इन सारे फोटो को हमने डिलीट कर दिया था क्योंकि हमने इस पर वीडियोज बनाया था। तो वीडियोज बनाने के बाद मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, तो मैंने इसको डिलीट कर दिया था, बट ये वापस से अब आ चुका है। और जैसा कि इसका नाम है इस एप्लीकेशन का H D Hd file recovery. तो हमको लग रहा है कि नहीं, ये एच डी में बस इसका नाम ही नहीं है, ये एच डी में रिकवर भी कर कर आपको देगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये फोटो जितने एम बी और जितने हमने के बी का क्रिएट करके सेव किया था मैंने, सेम उतना ही के बी और उतना ही एम बी में यहाँ पर दिखाई भी दे रहा है। अगर हम इसको रिकवर करना चाहें तो उतना एम बी हमको लगेगा। एम बी आपके डाटा से नहीं कटेगा, वो एक्चुअली यहाँ पर दिखाई दे रहा है डिटेल्स कि इतने एम बी इतने के बी का है ये। तो यहाँ पर किसी भी फोटोज को रिकवर करने के लिए आपको उस पर क्लिक करना है। इस तरह से क्लिक करेंगे तो ठीक हो जाएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये। और यहाँ आपको रीस्टार्ट नाउ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लगा और वन फाइल रिस्टोरेड, यानी कि जितना फाइल्स को रिस्टोर करना चाहते हैं वो यहाँ पर बिल्कुल फ्री में रिस्टोर कर सकते हैं। अब हम आते हैं बैक। ऐसे ही सेम प्रोसेस आपको वीडियो रिकवरी में भी करना है, ऑडियो रिकवरी में भी करना है। सेम प्रोसेस को आप अप्लाई कर कर आप वीडियो को भी रिकवर करेंगे और ऑडियो फाइल को भी रिकवर करेंगे। सेटिंग वाले ऑप्शंस में आएंगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शंस मिलते हैं। एक इस एप्लीकेशन को अपने फ्रेंड के पास शेयर कर सकते हैं और दूसरा इनका प्राइवेसी पॉलिसी, जिसको आप पढ़ के ये पता कर सकते हैं कि ये फाइल्स या मतलब ये एप्लीकेशन सेफ है या फिर अनसेफ है, क्योंकि यहाँ पर आप अपने फाइल्स का एक्सेस दे रहे हैं इस एप्लीकेशन को, तो वहाँ पर आपकी फोटोज भी लीक हो सकती है। कि आप इनके प्राइवेसी पॉलिसी को पढ़ें और ये प्राइवेसी पॉलिसी एक्सेस देने से पहले भी आपको दिखाया जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले दिखाया था कि बॉक्स को टिक करना है, तो उससे पहले आप इनके प्राइवेसी पॉलिसी को भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप परमिशन को एक्सेस देंगे। तो सो गाइस, ऐसे आप इस ऐप को यूज करेंगे।
I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमेशा टेक्निकल चीज़ों के बारे में नए नए चीज़ सीखने के लिए। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।